मैं अजय चन अलीगर्ण से बोल रहा हूं और आज हम त्यांस के ओमेगा लाइफ के बावत बात करेंगे जो कि एक बड़ा जबरदस प्रोडक्ट है और इसमें जो इंग्रेडियेंट्स है 36 इंग्रेडियेंट्स है जिसमें ओमेगा 3 fatty acids 36 by 24 EPA 360 and DHA 240 यह क्या है मैं आगे बताता हूं लुतेन, Ginkgo Bilbo extract, potassium chloride, citrus bioflavonoids, calcium phosphate, magnesium oxide, ginseng extract, calcium ascorbid, wheat germ, colline citrate, lecithin, green tree extract, ferrous fumarate, विटैमिन B3 जिसको नियासिनमाइड भी कहते हैं, ग्रेपशीड एक्स्रेक्ट, पाइपराइन, जिंक ओक्साइड, नेचरल मिक्स, केरोटिनोइट, विटैमिन A, E, B1, B2, B6, D3, K, and B12. बैसिलस, कोगुलेंस, कोएगजाइम Q10, कॉपर सलफेट, क्रोमियम, पिकोलिनेट, फॉलिक एसेड, पोटेशियम, आयोडाइड, बायोटिन, विटैमिन K, सोडियम, सेलेनाइट, ये 36 इंग्रेडियेंट्स, एक ओमेगा लाइफ में पाए जाते हैं, आप सोचिए, क्या एक मजमुआ है, एक बहुत जबरदस प्रोड़क्ट है, ओमेगा लाइफ, बहुत लोग कहते हैं कि बाजार में ओमेगा थी तो मिलता है, उसी की तरह होगा, लेकिन आप देखिए, इसमें सारी चीज़ें हैं, जो आपको विबिन प्रोड़क्स में अलग-अलग भी उपल होती हैं, लेकिन याँ, ओमेगा लाइफ, यानि एक कैपसूल में ये सारे इंग्रेडियन्स मौझूद हैं, जो मैं बोल रहा था, EPA, EPA है, इको सेपेंटेनोइक एसिड और DHA है, डोको सेखजाइक नौइक एसिड, ये दो चीज़ें हैं, जो बेनेफिशियल हैं, ओबरॉल हार्ट की हेल्थ के लिए, क्योंकि ये उसमें बहुत सायक हैं, हमारे दिल के स्वास्त के लिए ये दोनों ही एसिड्स बहुत सायक हैं, EPA और DHA और ये हमारे ओमेगा लाइफ में पाए जाते हैं, ये इसकी एक जबर्दस एफिकेस्टी है, ये सपोर्ट आ लो फेट को सपोर्ट करता है, यानि इसमें ज़्यादा जो चिकनाई जिनको नहीं चाहिए, क्योंकि चिकनाई से बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं, और ओमेगा लाइफ को लेने से हम इस चीज़ से बचे रहते हैं, एन्हेंस इम्यून सिस्टम, हमारे रोग प्रती रोग दक्षमता को ये बढ़ाता है, एक्स एज इमूनो मॉडिलेटर, यानि इम्यून सिस्टम को और भी बहतर बना देता है हमारा ओमेगा लाइफ, इंप्रूव्ज एनरजी मेटाबॉलिज्म, उपापचे की क्रिया, य उसको ये बढ़ादेता है, इस्टरूव करता है, health to prevent metabolic disorder, और उपापचे की क्रियाओं में जो समस्याय हाती है, उनको ये रिमूव करता है, दूर कर देता है, और उपापचे की क्रियाओं हमारे digestion का जो process है उसको ये बहतर बना देता है maintenance skin and hair health हमारी तुचा और बालों के स्वास्त को ये बहतर बना देता है improves eye function आँखों के क्रिया विधी कारेश विधी को ये बहतर बना देता है यानि हमारे नजर के लिए बहुत अच्छा है उसके अलावा acts as strong antioxidant हमारे शरीर में metabolize के दौरान बहुत से free radicals बनते हैं और उनको remove करने में antioxidants का एक बहुत बड़ा role होता है और हमारा omega life एक बहुत ही मजबूत antioxidant की तरह कारे करता है और free radicals को शरीर से बहार निकाल देता है maintain healthy triglyceride level यानि हमारे cholesterol में जो triglyceride level है उसको वो maintain करता है ताकि हमारे शरीर में जो समस्यां triglyceride की वज़ा से उस्पन होती हैं वो न हो और healthy triglyceride के level को maintain करता है keep the healthy body by making the healthy cell membrane हमारे शरीर की जो unit है जो एकाई है वो एक कोशिका है और वो कोशिका एक कोशिका के जिसको हम cell membrane कहते हैं एक बहुत पतली जिल्ली परिशानी आ जाती है जोड सही से काम नहीं करते हैं उठने बैठने में दिक्कत होती है और बहुत सी बार इस्टिफ हो जाती है हमारे जोइंट्स उन सब में ये बहुत बहुत प्रेशानी नहीं को दूर करने में बहुत लाबकारी है इंप्रूब बोन है हमारी हड्नियों की हड्नियों को स्वास को बहुत करता है बाई पॉजिटिवली इंपक्टिंग दा बॉड़ी स्कैल्शियम लेवल्स इंप्रूब लंग है एंड इंडूसिंग इंफ्लेमेशन इन डिजीजिस लाइक अस्थमा अस्थमा जिसको दमा कहते हैं कहते हैं दमा जो हैं दम के साथ जाता है लेकिन हमारी थेरपी म हमारे पास हमारी कंपनी में ऐसे प्रोड़क्स हैं जो इन सब चीजों को हम ऐसे ही रिमूव कर देते हैं दूर कर देते हैं समाप कर देते हैं और ये हमारी हट्डियों की स्वास्थ के लिए बहुत अच्छा है और कैल्शियम के लेवल को कैल्सियम जो की बहुत ही आवश् अच्छा रखता है और इविन अस्थमा में भी बहुत ही लाबकारी है Central Nervous System जो हमारा Central Nervous System है जिसमें हमारा Brain आता है, हमारी Spinal Cord आती है उसको और Brain के Development को ये बहुत बहतर करता है तो आप सोचिए, Overall Body की Health को Omega Life कितने अदबुद रीती से सुधारता है और हमें एक स्वस्थ और निरोग जीवन प्रदान करता है, Omega Life Reducing the Pain Associated with PMS जो हमारे बच्चों में, इस्ट्रियों में, बेटियों में, बैनों में जो मासिक धर्म के समस्या के होती है उसमें जो Pre-Masturant Syndrome की वज़ा से जो पेन होता है, दर्द होता है पेडु में और कभी-कभी पिंडलियों में उस सब को ये Reduce करता है और बहुत भी लाबकारी उस दौरान ये रहता है Ladies के लिए, Health to Prevent Colon, Breast and Prostate Cancers have all been correlated with low intakes of omega-3s और ये हमारी बड़ी आथ जिसको कोलन बोलते हैं Breast और Prostate के Cancers में और omega-3 के कम intake की वज़ा से जो समस्या है आजाती है बोडी में उनको ये दूर कर देता है और हमारी को को breast और Prostate के Cancer में भी बहुत नाबकारी है Reduce plague, build-up and blood clots in arteries that lead to the brain और बहुत सी बार ऐसा होता है कि हमारे धमनियों में हमारी शिराओं में blood के clots हो जाते हैं हमारी arteries में धमनियों में blood के clots हो जाते हैं और अगर वो clots brain में चले जाते हैं तो उससे बहुत सी समस्याएं हो जाती है Paralytic attack हो सकते हैं और ब्रेन का वो पर्टिकुलर भाग जिसमें वो क्लॉट मस गया है उससे जो भी हमारे शरीर के अंग हैं वो प्रभायवित होते हैं वो सारे निश्क्री हो जाते हैं लकवा मार गया या फॉलिज गिर गया यह उन सब समस्याओं से नजात दिलाता है यह ब्लड की क्लॉटिं कॉलेस्ट्रॉल भी कहते हैं उसके लेविल को मेंटेन करता है और बढ़ाता है बिकॉज आफ डी एचे एन एपीए डी एचे और एपीए जिसको हमने पिछली स्लाइड में देखा यह दोनों एसिड्स मदद करते हैं अच्छे कॉलेस्ट्रॉल के इस तर को बढ़ाने में ह और इस प्रकार से यह जबरदस तरीके से हमारे इम्मुनिटी सिस्टम को इंप्रूव करने में सहयता देता है एवरीबडी एन ओल एज ग्रूप के लिए रिकमंडेड है यानि सब लोग इसको इस्तमाल कर सकते हैं पीपल विर एड रिस्क आफ कार्डियो वैस्कुलर वो लोग जिनको उच्छ रख्चाप की समस्या है उनके लिए बहुत अद्बूद है वे लोग जिनको हाई कॉलेस्ट्रॉल है उनके लिए बहुत अद्बूद है डिप्रेश परसन वो लोग जो बहुत डिप्रेशन में चले जाते हैं एक बार बहुत से कारण हो सकते हैं depression के, Alzheimer's and dementia patient, वो लोग जो बहुत जल्दी भूल जाते हैं चीजों को, जिनके brain में neurons, जो brain की cells हैं, वो weak हो जाती हैं जिसके वाजा से, भूल जाते हैं चीजों को, याद नहीं रहती, उनके लिए बहुत अद्बुद, बहुत ही अद्बुद प्रड़क्त है, और ये याददा को बढ़ा देता है, neurons को मजबूती प्रदान करता है, and children with attention disorder, वे बच्चे जिनको अपने सबक को याद करने में परेशानी होती है, या वो attention नहीं किसी बात पे एक दम पे focus नहीं कर पाते हैं, उनको अगर हम ये देते हैं, तो ये अद्बुद प्रड़क्त हैं, उनके पूरे दिन में, और आप किसी समय भी ले सकते हैं, लेकिन रिक्मंट किया जाता है, कि सोते समय आप इसको लें, और इससे दो घंटे पहले तक आप दूद पी सकते हैं, इसके ऊपर या इसके साथ दूद नहीं पीना है, ऐसा कहा जाता है, और ये रिक्मंट इड भी है, औ और पॉलियोर्स में हैं यह फोड़ी वर्णिंग दी है इसमें आप देख सकते हैं इनकी वाजा से कभी-कभी क्योंकि थोड़ा लूज हो सकता है क्योंकि लेक्जेक्टिव एफेक्ट इसमें लेकिन यह इसमें घवरानी की बात नहीं अपना ठीक हो जाता है क्योंकि एक जो बॉटल है इसमें 30 जेल पर बॉटल पाया जाते हैं तीज दिन लेने के बाद आप एक हफ़ते का गैप करें और फिर इसको आरंब कर सकते हैं लगातार आप इसको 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 इस्तमाल कर सकते हैं तीन महीने तक कम से कम और यह अद्बुत प्रोड़क् की जो कि एक बहुत ही जबर्दस प्रोड़क्ट है और इनी शब्दों के साथ मैं धन्यवाद करता हूं सब लीडर्स का आप सब का भी आपने बहुत वहर से सुना और जरूर हर एक को हमारा ज्यांस का ओमेगा लाइफ इस्तमाल करना चाहिए इनी शब्दों के साथ थो मुद्धड शुच्ट जया ने गर्ट शुच्थ खर्ट फर्ट तो असर्द हर्द लिए घ्यांस का फ्रट भाड़ला बाड़।